हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं maintenance पर। maintenance का मामला जो, जो कि वैवाहिक मामलों में सबसे ज्यादा विवादित मामला होता है, जहां पर पति परेशान रहता है कि भाई मेरे को maintenance देना ही पड़ेगा, मैं काम कर रहा हूं तब भी, मैं काम नहीं कर रहा हूं तब भी, वाइफ एजुकेटेड है तब भी, वाइफ एजुकेटेड नहीं है तब भी। करंट सिनेरियो तो लगभग यही बन चुका है। तो दोस्तों maintenance पर क्लैरिटी होना बहुत ही जरूरी है। ये एक बिल्कुल हट करके मामला है, इसके बारे में आपको जानकारी होनी बहुत ही जरूरी है। वही जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूं, केस की भी और Judgement की भी, कि मामला क्या था, क्या इसमें हुआ, क्या Judgement आया। दोस्तों वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें Support करने के लिए चैनल को Subscribe जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि इस चैनल पर आने वाली वीडियोज की जानकारी निरंतर आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों इस मामले में ऐसा हुआ था कि 1998 में maintenance का केस वाइफ के द्वारा फाइल किया गया था और उसका जो maintenance था वो साढ़े छह सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से बांध दिया गया, जिसे बढ़ाकर 2002 में पैंतालीस सौ रुपये प्रति माह कर दिया गया था। लेकिन दोस्तों पति ने यहाँ पर maintenance का भुगतान नहीं किया और ऐसा करते करते उसको बहुत समय हो गया, 19 साल तक उसने maintenance का भुगतान नहीं किया। और दोस्तों इस मामले में जो टोटल एरियर की राशि थी वो 7 लाख रुपए थी। दोस्तों हस्बैंड मध्य प्रदेश का है, 56 इयर्स उसकी एज है और जो वाइफ है उसकी एज 50 साल है और जो उनकी बेटी है उसकी एज 28 इयर्स है। हस्बैंड एमपी में निवास करता है और जो वाइफ है वो अपनी बेटी के साथ अहमदाबाद में निवास करती है। दोस्तों यहाँ पर पत्नी ने बताया था कि जब वो प्रेग्नेंट थी तब उसको घर से उसके पति ने निकाल दिया था। अब दोस्तों इस मामले में फैमिली कोर्ट ने 56 साल के पति को 22 साल की जेल की सजा सुनाई for non payment of maintenance to his estranged wife. तो कुल मिलाकर के हस्बैंड ने अब तक अपनी वाइफ को जो maintenance का पेमेंट नहीं किया उसके एवज में उसको 22 साल की सजा सुनाई गई। और साथ ही कोर्ट ने एमपी पुलिस को ऑर्डर भी किया कि उस पर्टिकुलर मैन को ट्रेस करें और उसको जेल के पीछे डालें यदि वो अभी भी ये राशि नहीं देता है, और कंप्लायंस रिपोर्ट को फाइल करें कि आपने इस ऑर्डर की कंप्लायंस कर ली है। तो दोस्तों ये मामला था, इतना भारी पड़ सकता है कई बार इग्नोरेंस, कि आप सोचते हैं कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा, पर ऐसा नहीं है। एक समय सीमा होती है, उस समय सीमा तक भी आप maintenance नहीं देते, 8 साल हो गए, 10 साल हो गए, 15 साल हो गए, कभी ना कभी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। और ऐसे केस में जो कोर्ट होती है वो आपके सारे डिफॉल्ट्स को जोड़ के एक बार के लिए आप पे सजा कर सकती है। दोस्तों इससे संबंधित जो कानून है उस पर भी एक Judgement आया अभी हाल ही में, और उस Judgement का वीडियो भी मैं अभी दूसरे चैनल Kanooni Soch पर थोड़ी देर के बाद अपलोड करूंगा, आप वहां जाकर के उस कानून की पूरी जानकारी भी ले सकते हैं। और दोस्तों ये जो Article है इसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां जाकर के आप इस पूरे Article को पढ़ के इस मामले की पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.